सिर्फ दो कटोरी बेसन में और दो चम्मच दूध मिला के इतनी बढ़िया मिठाई तैयार करेंगे ना कि आपने सोचा भी नहीं होगा, और वो भी किलो भर। तो hello friends, welcome back to my channel cooking with Rekha. तो चलिए बाहर महंगी महंगी मिठाइयों को फेल कर देने वाली मिठाई बनाते हैं, जिसके लिए मैंने ले लिया है एक कटोरी और हम सारा मेजरमेंट इस कटोरी से ही करेंगे। सबसे पहले लेना है दो कटोरी बेसन। देखिए इस तरीके का बेसन होना चाहिए, ज़्यादा मोटा नहीं बेसन हमें चाहिए, थोड़ा बारीक वाला बेसन चाहिए। और उसी कटोरी से ले लेंगे एक कटोरी देसी घी। घबराइए नहीं, पूरा घी हमें अभी नहीं डालना है, थोड़ा सा घी इसमें डालेंगे हम। देखिए इतना, दो चम्मच या डेढ़ चम्मच के करीब इसमें घी डाल देना है और हाथ से इसे अच्छी तरीके से मिला लेना है। देखिए इस तरीके से इसको हम मोयन दे देंगे। कोई भी मिठाई आप बना रहे हो उसमें घी, दूध, खोया, पनीर, कंडेंस मिल्क, इनका सबसे बड़ा रोल होता है। लेकिन इस मिठाई में बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ घी और दो चम्मच दूध से ही हम बनाएंगे ये मिठाई। बेसन का लड्डू तो बहुत लोग बना लेते हैं, लेकिन बेसन की मिठाई या उसकी बर्फ़ी बनाने में थोड़ी सी टेंशन होती है लोगों को। लेकिन ये रेसिपी देखने के बाद में आपकी वो टेंशन दूर हो जाएगी। ईजी और बहुत ही जल्दी बनेगी ये मिठाई। तो अभी ले लिया है मैंने दूध, और दूध मैंने आधा कटोरी लिया है, लेकिन यूज़ हम सिर्फ दो चम्मच ही इसका करेंगे। देखिए थोड़ा सा दूध डाल के और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है। देखिए ये एकदम दानेदार मिठाई बनेगी, इसलिए हमने घी के साथ साथ दूध का भी मोयन दिया है। देखिए अच्छी तरीके से हमें इसे पहले ऐसे मसल मसल के ये बेसन को मोयन देना है। सारी खूबी ये आपको मोयन देने में ही होगी। मैंने बेसन का लड्डू भी बताया है, वो भी दूध के पन्नी से बेसन के मोतीचूर के लड्डू। बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल तरीका है, आप ज़रूर मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। तो एक चम्मच के करीब दूध और मैंने ले लिया है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरीके से हमें इसे मिला लेना है। ध्यान रहे इसमें दूध और घी बहुत ज़्यादा नहीं डालने की ज़रूरत है। देखिए सिर्फ और सिर्फ दो चम्मच हमने घी डाला है और दो ही चम्मच हमने इसमें दूध डाला है। तो देखिए कितना बढ़िया इस तरीके से एकदम दानेदार बेसन बन चुका है हमारा ना। ऐसे ही बेसन हमें चाहिए इस मिठाई के लिए। एकदम परफेक्ट मोम दिया है। देखिए बहुत ही बढ़िया दानेदार और एकदम सूजी जैसा लग रहा है ना, बिना सूजी मिलाए हुए। तो चलिए अभी इसको हम छान लेते हैं, जिसके लिए मैंने छन्नी ले ली है और एक थाली, और इसे अच्छी तरीके से छानेंगे। छानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम जब मिठाई बनाएंगे ना उस टाइम में ये गुठलियाँ पड़ जाएगी, इसलिए छानना बिल्कुल ज़रूरी है। आप छान के ही बनाइएगा। त्योहारों पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप की मिठाइयाँ लोग बाहर से ख़रीद के लाते हैं, लेकिन घर की मिठाई बनाने का अपना एक अलग ही मज़ा है। और ख़ास तौर पे दिवाली पे, दिवाली पे भगवान गणेश और माता लक्ष्मी की पूजा होती है और भगवान गणेश को लड्डू का भोग लगता है तो और माता लक्ष्मी को सफ़ेद मिठाई का। तो दोनों मिठाइयों की रेसिपी मैंने अपने चैनल पे डाली हुई है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगी। तो देखिए बेसन को हमने छान लिया है, कितना बढ़िया दानेदार बेसन बन चुका है। अब बेसन को रखना है साइड में। अब बनाएंगे हम शुगर सिरप, मतलब चाशनी, जिसके लिए मैंने सेम कटोरी ली है और उसी कटोरी से हमें लेना है दो कटोरी चीनी। एकदम परफेक्ट माप है। दो कटोरी बेसन में दो कटोरी चीनी का यूज़ करेंगे हम।
और उसी कटोरी से ले लेना है एक कटोरी पानी, न कम और न ज़्यादा, बस एक कटोरी पानी हमें इसमें डालना है। और ये मैंने ले लिया है तीन से चार इलायची, उसे कूट के डाल देना है। आपके पास पाउडर हो तो पाउडर डाल सकते हो। और इस जगह पे मैंने थोड़ा सा फूड कलर का यूज़ किया है, ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहो तो डालें और नहीं डालना है तो कोई बात नहीं, क्योंकि दिवाली की मिठाई हम बना रहे हैं और गेस्ट आते हैं तो थोड़ा लुक वाइज तो अच्छी होनी चाहिए मिठाई। और अब चाशनी को चढ़ा देनी है गैस के ऊपर। कलछुल से इसे चलाते रहें जब तक कि उबाल ना आ जाए, नहीं तो चीनी अंदर जम जाएगी और जलने का डर रहेगा। ध्यान रहे, जब तक चाशनी में उबाल नहीं आ रहा है तब तक हमें गैस की फ्लेम को हाई रखना है और उसको कंटिन्यू चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है उस टाइम में। चाशनी हमें एक तार की ही बनानी है, बहुत ज़्यादा देर तक हमें इसको उबालना नहीं है और बहुत ज़्यादा तार की हमें चाशनी नहीं बनानी है, क्योंकि हमें एकदम सॉफ्ट मिठाई बनानी है, इसलिए चाशनी को एकदम ध्यान से और अच्छी तरीके से हमें बनाने हैं। तो देखिए उबाल आ चुका है। अब इस समय में गैस की फ्लेम को आप मीडियम और लो पे कर सकते हैं। और अभी लेना है एक दूसरा पैन और उस पर हम बेसन को डाल देंगे। इसमें और कुछ चीज़ें नहीं डालनी है, सिर्फ और सिर्फ बेसन को लेंगे और इसे चढ़ा देंगे गैस पे और हम इसको एकदम मीडियम लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। और इधर ध्यान देना है चाशनी के ऊपर भी, चाशनी बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं करनी है हमें। देखिए इस तरीके की चाशनी हमें चाहिए। चैनल पे जो पहली बार आ रहे हैं so please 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 channel को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपके पास पहुंच सके। तो बेसन भी ऑलमोस्ट भून चुका है, देखिए कितना बढ़िया एकदम दानेदार और सौंधी सौंधी खुशबू आ रही है। बहुत ही अच्छा बेसन भुना हुआ है। और अभी हम करेंगे गैस को बंद और इधर देख लेते हैं चाशनी को। चाशनी भी हमारी ऑलमोस्ट तैयार हो चुकी है। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह की चाशनी बनानी है हमें। देखिए बस इसी तरीके की हमें चाशनी चाहिए, एक तार की। अभी चाशनी को उतार के हमें ये बेसन में डाल देना है। ध्यान से और सावधानी से डालें क्योंकि चाशनी बहुत गर्म है। और अब इस जगह पे फिर से हमें गैस को जला लेना है और गैस जलाने के बाद इसे अच्छी तरीके से कलछुल से चलाते रहना है जब तक कि ये गाढ़ा ना हो जाए। और अब डाल देना है जो बचा हुआ हमारे पास देसी घी था ना, वो पूरा घी इसमें डाल देना है। इस तरीके से घी डालने से आपकी मिठाई एकदम सॉफ्ट और एकदम माउथ मेल्टिंग बनेगी। यही घी आपने पहले डाला होता तो मिठाई आपकी एकदम कड़क बनती। तो कुछ छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स का ध्यान देके अगर आप बेसन की मिठाई बनाते हो ना तो कभी भी आपकी मिठाई ख़राब नहीं होगी। कोई भी बना सकता है, किसी भी टाइम बना सकता है। वो ज़रूरी नहीं है कि आप त्यौहार पे ही बनाएं, बिना त्यौहार के भी बना सकते हो। कभी भी आपका अगर मीठा खाने का मन करे तो इस तरीके से आप बेसन की बर्फ़ी आराम से बना के खा सकते हैं। तो अभी ऑलमोस्ट हमारी मिठाई तैयार हो चुकी है। चलिए इसको नीचे उतार लेते हैं और फिर अभी हमें इसे जमाना है। तो मिठाई जिसमें जमानी है उसमें घी लगा लेना है। मैंने थाली लिया है, थाली में घी लगा लिया है। आप थाली, प्लेट या फिर ट्रे किसी भी चीज़ में आप जमा सकते हैं। जिस शेप में काटना है उस शेप में काट सकते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छी, बहुत ही बढ़िया एकदम गाढ़ी हो चुकी है हमारी मिठाई। इसे थोड़ा सा पहले चला लेंगे, फिर उसके बाद में जमाएंगे।
तो लग रही ना एकदम दानेदार मिठाई बनेगी हमारी, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही कमाल की मिठाई बनेगी। तो चलिए अभी इसे हम जमा देते हैं थाली में। अब इसे सारा पलट लेंगे हम थाली में इस तरीके से। बेसन में चाशनी डालने के बाद हमने इसे तीन से चार मिनट ही पकाया है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा है इसको पकाने में। तो आप ध्यान दीजिएगा और गैस की फ्लेम को बिल्कुल ध्यान दीजिएगा कि मीडियम और लो पे ही रहे, हाई फ्लेम नहीं करना है, ये चीज़ मैं बताना भूल गई थी आपको। तभी सारा मिक्सचर इसमें प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेना है और किसी एक अच्छे चम्मच से या कलछुल से इसे अच्छी तरीके से इसे फ्लैट कर लेना है। देखिए इसे इस तरीके से हमें दबा दबा के अच्छी तरीके से इसे एकदम एक लेवल का बना देना है। देखिए एकदम फ्लैट कर देना है और गरम में ही इसे करना है, ध्यान दें ठंडा नहीं होना चाहिए, ठंडा हुआ तो ये जम जाएगा और अच्छी तरीके से फ्लैट नहीं हो पाएगा। तो देखिए एकदम अच्छी तरीके से फ्लैट हो चुका है। अभी इसके ऊपर से आप ड्राई फ्रूट डाल दीजिए, एकदम बारीक कटा हुआ ड्राई फ्रूट डालना है इसमें, कोई सा भी ड्राई फ्रूट आप डालिए, वैसे बादाम और पिस्ता मैंने डाला हुआ है। और ड्राई फ्रूट डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से फिर से इसे टैप कर देना है। देखिए इस तरीके से इसको चिपका देना है, देखिए तभी अच्छी तरीके से आपकी मिठाई देखने में भी अच्छी लगेगी और खाने में भी टेस्ट अच्छा लगेगा। तो अभी ये भी दब चुका है अच्छी तरीके से और अभी सारी चीज़ें सेट हो चुकी हैं। तो इसे रखेंगे थोड़ी देर दो मिनट के लिए ठंडा होने के लिए और दो मिनट बाद इसे हमें चाकू से मन मुताबिक शेप में कट कर लेना है। देखिए मैंने स्क्वायर शेप में कट किया हुआ है, आप बर्फ़ी शेप दे सकते हैं, स्क्वायर में दे सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा हो उस हिसाब से इसको शेप दे सकते हैं। छोटा बड़ा जो भी बनाना हो वैसे आप बना सकते हैं। तो देखिए एक मीडियम साइज का मैंने कट किया हुआ है। तो अभी तैयार हो चुकी है हमारी बेसन की बहुत ही बढ़िया मिठाई या बर्फ़ी, जो भी बोले आप इसको। तो इस दिवाली ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा इस मेथड से आप बनाएंगे तो। और छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स का ध्यान दीजिएगा, तभी जाके आपकी मिठाई बहुत ही परफेक्ट और बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो देखिए तैयार हो चुकी है मिठाई। तो कैसी लगी मिठाई की रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, वीडियो को ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और चैनल पे जो नए आए हैं so please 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 channel को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो बनाइए मिठाई, खाइए और दिवाली का एंजॉय कीजिए। फिर मिलते हैं मेरे आने वाली कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।